तो ये कुछ बयान है। और इस वक्त यूरोप से अगर बात करें तो यूके के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक का बयान आ गया, आ गया है अब, और उनका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कमेंट्री आई है कि वो बैंक ऑफ इंग्लैंड को पूरी तरह से समर्थन करेंगे जो भी वो फैसला लेते हैं महंगाई को कम करने में। महंगाई एक बड़ी चिंता इस वक्त यूके में भी और यूरोप एरिया में बनती जा रही है, तो इस पर अब पीएम ऋषि सुनक का भी बयान आ रहा है। और अब आगे देखेंगे आ, आने वाले समय में सेंट्रल बैंकों की चाल कैसी रहती है। अब एक एक करके पॉलिसी अनाउंसमेंट भी हो जाएगा और अर्निंग सीजन में भी हम एंट्री ले रहे हैं, तो अब उसका काफ़ी कुछ रिएक्शन हम देखेंगे कि दुनिया भर के बाजारों पर दिखेगा। फिलहाल संकेत कहें तो आ, हल्की कमजोरी के इस वक्त देखने को मिल रहे हैं। एक बार हम एफ I और डी I S का भी अपडेट ले लेते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि एफ एन ओ डेटा क्या कह रहे हैं। और कल की बात करें तो कैश मार्केट में एफ I S की तरफ से लगातार जो खरीदारी है वो जारी है और 2134 करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है एफ I S का कैश मार्केट में। डी I S ने सात सौ पचासी करोड़ की बिकवाली की है। इंडेक्स फ्यूचर में 1170 करोड़ की खरीदारी का आंकड़ा है। इंडेक्स ऑप्शन में मामूली 10 करोड़ की नेट नेट खरीदारी का ही आंकड़ा यहाँ पर निकल कर आ रहा है। तो ये हैं एफ I S और डी I S के आंकड़े। अब एक बार ये भी समझ लेते हैं कि आ, कल बाजार कैसा था और उसको देखते हुए फिर आज आ, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे, और ये बताने के लिए अंश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अंश, गुड मॉर्निंग, बताइए आज के लिए अहम सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या देख रहे हैं आप?
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो हम Nifty का चार्ट स्क्रीन पर ले आते हैं। पिछले सेशन में देखेंगे तो Nifty ने लगातार पांचवें सेशन के लिए गैप अप ओपनिंग दी है, लेकिन इस बार कहानी कुछ और थी। जो गैप था वो टिक नहीं पाया, Nifty में बिकवाली आई, इंडेक्स गिरा, गैप कवर किया और गैप कवर करते ही वहां पे वापस से खरीदारी हुई और Nifty वापस ऊपर आके अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास क्लोज हुआ। इस ओवरऑल प्राइस बिहेवियर ने एक hanging man candlestick pattern form किया है। यूजुअली ये कैंडलस्टिक पैटर्न एक पोटेंशियल रिवर्सल इंडिकेट करता है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिवर्सल नहीं इंडिकेट करता है, लेकिन एक पोटेंशियल ज़रूर इंडिकेट करता है। तो यहाँ पर हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर हम सपोर्ट देखें तो Nifty का पहला सपोर्ट आ रहा है 19,200 पर। जैसे कि आप चार्ट पर देख सकते हैं एक पर्पल बैंड बना हुआ है जहां पर वहां पर एक प्राइस वैक्यूम है। प्राइस वैक्यूम मतलब जहां पर कुछ ट्रेड नहीं हुआ रहता है, गैप आया रहता है, उसे वैक्यूम कहते हैं। और अक्सर ये वैक्यूम अच्छा सपोर्ट देते हैं। जैसे कि हम कल भी देख सकते हैं बिकवाली आई लेकिन गैप कवर करते ही वहाँ पे अच्छा सपोर्ट आया, तो हम इसे एक पहला सपोर्ट मान के चल सकते हैं। उसके बाद दूसरा सपोर्ट नीचे आएगा 19,100 पर, जहां पर एक ऑलरेडी रेजिस्टेंस लाइन नीचे से आ रही है, वहां पर एक रीटेस्ट दे सकता है Nifty अगर 200 के भी नीचे गिरा तो। ऊपर की तरफ देखें तो रेजिस्टेंस आ रहा है 19,500 पर। अच्छा, ये रेजिस्टेंस एक इसलिए भी आ रहा है क्योंकि अगर आप कॉल ऑप्शन, इसका ऑप्शन चेन देखें तो आपको दिखेगा कि 19,500 पर कॉल्स जो यहाँ पे खरीदे गए थे थोड़े सेशंस तक, वहाँ पर कल बेचे गए। मतलब ट्रेडर्स एक्सपेक्ट कर रहे कि एकदम ज़रूरी नहीं है कि इसके ऊपर जाएगा, इसलिए थोड़ी यहाँ पे एक कॉशियस बिहेवियर दिख रहा है ऑप्शन ट्रेडर्स में, इसलिए ये एक रेजिस्टेंस मान के चल सकते हैं। इसके ऊपर का दूसरा रेजिस्टेंस आएगा 19,600 पर। Nifty बैंक में आ जाते हैं, Nifty बैंक का चार्ट ले आते हैं स्क्रीन पर। अगर इसका चार्ट देखें तो Nifty बैंक ने भी रिकॉर्ड हाई तो दिया ही है पिछले सेशन में, लेकिन काफ़ी वॉलेटिलिटी आया था कल के सेशन में एज़ कंपेयर टू लास्ट। आप आठ दस सेशन देख ले तो कल के सेशन में काफ़ी वॉलेटिलिटी थी, काफ़ी ऊपर गया, काफ़ी नीचे आया, लेकिन आकर क्लोज डे के मिड रेंज पे हुआ। इस प्राइस बिहेवियर की वजह से एक दो जी कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म हुई है। ये candlestick pattern usually indecision, confusion market में इंडिकेट करती है कि कौन से डायरेक्शन में जाए वहाँ पे कंफ्यूजन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि शायद से अप ट्रेंड में थोड़ा सा पॉज दिख सकता है, थोड़ा सा कंसोलिडेशन दिख सकता है, इसलिए आ, हमने सपोर्ट रेजिस्टेंस भी थोड़ा सा डिस्टेंस पर रखा हुआ है। यहाँ पर हम सपोर्ट देखें तो पहला सपोर्ट आ रहा है 44,850 पर और उसके बाद दूसरा सपोर्ट आ रहा है 44,450 पर, जो कि कंसोलिडेशन का एक अपर रेंज भी है। ऊपर की तरफ देखें तो रेजिस्टेंस आ रहा है 45,650 पर और उसके बाद सीधे आ रहा है साइकोलॉजिकल लेवल पर जो कि है 46,000 का।
हम्म राइट, थैंक यू अंश आपका ये डिटेल एनालिसिस करने के लिए। तो ये Nifty और बैंक Nifty का चार्ट और इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो अब निकल कर आ रहा है Nifty के लिए वो 19,200 से 19,100 का और नौ हज़ार पाँच सौ के आसपास अब यहाँ पर कॉशियस होते हुए नजर आ रहा है ट्रेड, ये मानना है। तो इन लेवल्स पर नजर रखिए आप। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि फिर इन लेवल्स को देखते हुए आज रणनीति क्या अपना के चले बाजार में, क्योंकि कंटिन्यूअस हम एक तेजी देख रहे हैं इस पर। और हमारे साथ रणनीति शेयर करने के लिए एंजल वन के देवांग शाह जुड़ चुके हैं। Devang, thank you so much ET now Swadesh को समय देने के लिए। कैसे ट्रेड करें आज Nifty और बैंक Nifty में? आ, कल हमने देखा था कि थोड़ा यहाँ पर बाजार ऊपरी स्तरों पर बिकवाली आते हुए दिखी थी, आप थोड़ा कॉशियस हो जाना चाहिए क्या?
गुड मॉर्निंग। डेफिनेटली आज हम हमने देखा मार्केट काफी अच्छी हमने रैली देखी है, बट यहाँ पे हमें लगता है कि कंसोलिडेशन देखने मिल सकता है, पॉज देखने मिल सकता है। uh, तो बाजार में स्टॉक स्पेसिफिक स्ट्रेटेजी की रणनीति रणनीति अपनानी चाहिए। uh, जहां तक लेवल्स की बात करें, Nifty फ्यूचर के जो सपोर्ट है 19,300 का सपोर्ट है। uh, जहां तक Nifty फ्यूचर का रेजिस्टेंस की बात करें 19,550, 19,600, ये एक, एक रेजिस्टेंस फेस कर, कर सकता है Nifty. जहां तक बैंक Nifty के लेवल्स की बात करें, 44,900 सपोर्ट है बैंक Nifty फ्यूचर के लिए, रेजिस्टेंस है 45,800। तो हमें लगता है कि हमें आने वाले सेशन में कंसोलिडेशन देखने मिल सकता है मार्केट में।
हम्म, ओके, तो ये है Nifty और बैंक Nifty पर राय। तो फिलहाल थोड़ा सावधानी से ट्रेड करिए और हो सके तो मुनाफा अब यहाँ पर धीरे धीरे बुक करने की कोशिश कीजिए। इसके अलावा देवांग, स्टॉक स्पेसिफिक रणनीति क्या होगी फिर आपकी तरफ से?
स्टॉक स्पेसिफिक में लगता है कि एचसीएल टेक की, एचसीएल टेक में हमने देखा काफी एक high top high bottom chart pattern formation बन रहा है, तो हमें लगता है कि इसमें और भी मोमेंटम देखने मिल सकता है। एचसीएल टेक खरीदने की सलाह रहेगी, स्टॉप लॉस यहाँ रखना है 1165, टारगेट है 1220। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा सन फार्मा। हमने देखा काफी अच्छा एक लास्ट आवर में हमने एक अच्छी, अच्छा मोमेंटम देखा था सन फार्मा में। ओवरऑल हम चार्ट स्ट्रक्चर की बात करें, पॉजिटिव चार्ट स्ट्रक्चर है सन फार्मा का, तो सन फार्मा को खरीदने की सलाह रहेगी, स्टॉप लॉस रखना है 1025, टारगेट है 1070।
हम्म, ऑल राइट, ठीक है, तो सन फार्मा और एचसीएल टेक इन दोनों में खरीदारी करने की सलाह। Thank you Devang आपका समय देने के लिए, ये रणनीति सुझाने के लिए। तो बाजार इस वक्त कंसोलिडेशन में है और इस चीज़ को देखिए हमने कल ही हाईलाइट कर लिया था जब अंश सुबह हमारे साथ जुड़े थे तो उन्होंने पहले ये एनालिसिस कर लिया था कि बाजार अब आगे थोड़ा थकता हुआ दिखाई दे रहा है, कंसोलिडेशन फेस में जा रहा है और ऐसा ही कुछ अब देखने को भी मिल रहा है। तो ये कुछ कमेंट्री पर आप नज़र रखिए। अब आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं खबरों वाले शेयर्स पर। शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। शरद, सबसे पहले तो ये बताइए कि अब लगातार हम देख रहे हैं कि क्वार्टर वन के बिजनेस अपडेट आ रहे हैं, कल कौन कौन सी कंपनियों के अपडेट आए बाजार बंद होने के बाद?
जी बिल्कुल पूजा, जो Q1 update है उस पर फोकस रहेगा और आपकी जो सेगमेंट आप ट्रैक करते हैं बैंकिंग सेक्टर, वहाँ पे बहुत अपडेट्स आ रहे हैं। हालांकि बहुत जो पिछले 2-3 क्वार्टर में बहुत शानदार अपडेट्स आ रहे थे बैंकिंग स्पेस से, अब वो थोड़े से जो है टेपर ऑफ कर रहे हैं, लार्जली इनलाइन या वीक सेट ऑफ नंबर्स देखने मिल रहे हैं। एयू स्मॉल फाइनेंस के देखें तो वीक सेट ऑफ जो है Q1 numbers आए हैं। हालांकि एडवांसेस डिपॉजिट्स में डिसेंट ग्रोथ आई है, पर जो कासा रेशियो होता है वहाँ पे सारे बैंक्स के जो है आप सीक्वेंशियली एक जो है डाउनटिक देखने मिल रही है। बंधन बैंक के भी बारे में बात करें तो कासा रेशियो में जो है सिग्निफिकेंट फॉल देखने मिला है। इंडसइंड बैंक की बात करें तो लार्जली इनलाइन आया है, नेट एडवांसेज में जो है लगभग 21% का ग्रोथ देखने मिला है। कासा शेयर में यहाँ पे भी मॉडरेशन आई है। आरबीएल बैंक का भी लगभग इनलाइन रहा है और मिक्स ऑफ रिटेल का जो होलसेल एडवांस है वो ऑलमोस्ट 56 टू 54% है। रियल एस्टेट में मैक्रोटेक डेवलपर्स का भी जो है हम कह सकते हैं और आया है आपका ऑपरेशनल अपडेट, और यहाँ पे जो है आप कह सकते हैं कि मिले जुले जो है आपको ट्रिगर्स देखने मिल रहे हैं। अब याद रखिए उनके प्री सेल्स तो बहुत बढ़िया हुई है, हालांकि आप कह सकते हैं कि ग्रोथ सीक्वेंशियली उतना नहीं हुआ है जितना वाई ओ वाई हुआ है। हालांकि नेट डेट जो होती है उसमें गिरावट आई है। तो ये जो है ओवरऑल आपके आपके Q1 के अपडेट्स दिख रहे हैं।
हम्म, ठीक है, तो ये हैं कुछ Q1 updates. इसके अलावा खबरों वाले शेयर्स कौन कौन से हैं शरद?
जी बिल्कुल पूजा, L T I Mindtree focus में रहने वाला है। यहाँ पे जो रिप्लेस करेंगे एच डी एफ सी को। अब याद रखिए एडजस्टमेंट जुलाई 13 को होगा, लेकिन जो फ्लोज है वो 12 जुलाई को आएंगे और नेट नेट एक इनफ्लोज लगभग 100 से 130 मिलियन डॉलर का इनफ्लो देखने मिल सकता है एल टी I Mindtree में। वही जे एस पी एल भी उनका ही जगह लेने वाला है Nifty नेक्स्ट 50 इंडेक्स में। वो रिप्लेस करेंगे एल टी I Mindtree को, क्योंकि एल टी I Mindtree आपके Nifty में आ रहे हैं और यहाँ पे भी जो है इनफ्लोज का एक्सपेक्टेशन है लगभग 30 मिलियन डॉलर्स का। स्ट्राइड्स फार्मा और सिंजीन का इंपॉर्टेंट डील हुआ है। सिंजिन यहाँ पे एक मल्टी मॉडल फैसिलिटी खरीदने वाली है स्टेलिस बायोफार्मा से। अब स्टेलिस बायोफार्मा जो है एक एसोसिएट कंपनी है आपकी स्ट्राइड्स फार्मा के लिए। डील लगभग 702 करोड़ का है, कैश ट्रांजैक्शन होगा और आप याद रखिए जो ट्रांजैक्शन है वो स्ट्राइड्स फार्मा के लिए बेनिफिशियल है। और संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल में भी जो उनकी आर्म है उन्होंने लगभग 81% स्टेक ली है होंडा मोटर की कंपनी याचियो में उनकी फोर व्हीलर बिजनेस को लेके। अब देखा जाए तो इसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लगभग 1300 करोड़ का है और सबसे पहली बार वो फोरे करने वाले हैं आपके ग्लोबल सनरूफ मार्केट में और उसके जो अलाइड प्रोडक्ट्स होते हैं उसको लेके। अब जो है हमने एंटी जो मैनेजमेंट है उन्होंने कहा है कि ये जो डील है वो ईपीएस एक्रेटिव कंपनी के लिए हुई है। तो इन दोनों इंपॉर्टेंट डील्स पे जो है ज़रूर फोकस रखिएगा। आईओसीएल का जो है राइट्स इशू कंसिडर करेंगे सेवेंथ जुलाई को। मिंडा कॉर्प में सोसाइटी जनरल ने जो है 17 लाख शेयर्स की जो है ओवरऑल एक्विजिशन की है। कैप्साइट इंफ्रा में भी जो इंपॉर्टेंट शेयर होल्डिंग चेंजेस देखने मिले हैं, लेकिन जो फार्मा नेम्स है औरबिंदो फार्मा को जो है उनको पॉजिटिव रिजल्ट आई है क्लिनिकल ट्रायल्स में। सोम डिस्टिलरी 8 जुलाई को फंड रेज करेंगे। बंधन बैंक में इंपॉर्टेंट बात है, ऑफकोर्स उनके नंबर्स थोड़े वीक आए थे ऑपरेशनल क्यू वन, लेकिन उनके जो सीएफओ है सुनील समनानी वो रेजिग्नेशन दिए हैं, अक्टूबर फर्स्ट से जो है इफेक्टिव होने वाला है। लुपिन को यूएसएफडीए से अप्रूवल आ गई है आपके ओरल सस्पेंशन टैबलेट्स में। टीटी हेल्थ केयर में जो डीलिस्टिंग की बात चल रही है, यहाँ पे फ्लोर प्राइस एक नया आया है बारह सौ एक रुपये प्रति शेयर का। जीनस पावर इंफ्रा जो है फोकस में रहेगा। जीआईसी जो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर की एफिलिएट है और कंपनी है, दोनों एक प्लेटफॉर्म बनाएंगे जहाँ पे वो स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट्स को फंड करेंगे। लगभग दो बिलियन डॉलर का ये टोटल पाइपलाइन अभी इनिशियल रहेगा, जहाँ पे जीनस का जो कंपनी है उसका 26% स्टेक रहेगा, जो बाकी 74% स्टेक है वो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर का रहेगा। लगभग 520 करोड़ का इन्वेस्टमेंट आने वाला है गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर से और बोर्ड ने भी अप्रूवल दे दी है कंपनी को कि लगभग शेयर वारंट से जो है ऑलमोस्ट 519 करोड़ वो खुद अलग से उठा सकते हैं। तो यहाँ पे कैपिटल रेज भी आ रहा है और एक स्मार्ट मीटर प्लेटफॉर्म भी बन रहा है और हाल ही में बड़ा ऑर्डर्स भी आया है, तो स्टॉक में जो है बहुत तेज़ी भी देखने मिली है।
ओके, थैंक यू शरद आपका ये सारे अपडेट्स के लिए। जीनस पावर आज भी नजर रखिए, फिर से बड़ा ऑर्डर मिलने की खबर है और आज फिर से स्टॉक में एक्शन देखने को मिल सकता है जीनस पावर के स्टॉक में। चलिए एक अच्छा पर भी नजर रखिए, एथेनॉल ब्लेंडिंग टारगेट को हासिल करने के लिए सरकार आज शुगर एथेनॉल पोर्टल लॉन्च करने जा रही है। इस पर ज्यादा जानकारी के लिए चलते हैं समीर दीक्षित के पास। समीर बताइए।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए, साथ ही साथ एथेनॉल ब्लेंडिंग की जो सरकार के लक्ष्य हैं उसको ट्रैक करने के लिए सरकार एक शुगर एथेनॉल पोर्टल को लॉन्च करने जा रही है। Union cabinet minister Piyush Goyal 5 जुलाई को इस पोर्टल की शुरुआत करेंगे, उसको लॉन्च करेंगे। लेकिन इस पोर्टल का मकसद यही है कि जितने भी स्टेक होल्डर एथेनॉल या शुगर प्रोडक्शन से जुड़े हुए हैं उनको कॉमन प्लेटफॉर्म पर लाना। ये जो शुगर एथेनॉल पोर्टल है ये दरअसल सरकार के नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम जो कि बिजनेस फैसिलिटेशन के लिए सरकार की मंशा रहती है उसकी तर्ज पर इसको डेवलप किया गया है। ये जो शुगर एथेनॉल पोर्टल रहेगा इस पर सभी राज्यों के जो केन कमिश्नर्स हैं उनको साथ में लाया जाएगा, जो शुगर मिल ओनर्स हैं उनको साथ में लाया जाएगा, उनको सेम प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा। इससे कोशिश ये की जाएगी कि जो भी इश्यूज हैं, जो दिक्कतें हैं, उनको इसके जरिए, इस तकनीक के जरिए या इस पोर्टल के जरिए दूर किया जा सके। अब ये पोर्टल जो है वो दरअसल एक डायनेमिक डैशबोर्ड होगा, यानी कि रियल टाइम बेसिस पे जो शुगर प्रोडक्शन है, जो एथेनॉल प्रोडक्शन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, यहाँ तक कि जो फार्मर्स हैं, जो शुगर फार्मर हैं, उनके कितनी बकाया राशि है, उन, उनकी कितनी देनदारी है, वो सारी जानकारी रियल टाइम बेसिस पे इस डायनेमिक डैशबोर्ड के जरिए दिखाई जाएगी, उसको ट्रैक किया जाएगा और जो दिक्कतें हैं उनको दूर करने की कोशिश की जाएगी। अब ये जो शुगर एथेनॉल पोर्टल है ये एक ज्वाइंट एफर्ट के तहत, एक कंबाइंड एफर्ट के तहत इसको डेवलप किया गया है। इसको department of food and public distribution, DPIIT और इन्वेस्ट इंडिया ने मिलकर के डेवलप किया है और इसके जरिए सरकार की कोशिश है कि जितने भी अहम पहलू हैं, चाहे शुगर प्रोडक्शन हो, डिस्ट्रीब्यूशन हो, एथेनॉल प्रोडक्शन हो या जो फार्मर्स की बकाया या देनदारी है, ये सब कुछ रियल टाइम बेसिस पे इसको ट्रैक किया जाए और साथ ही साथ जो एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट है सरकार का साल 2025 और उसके आगे के लिए, उस पर भी इसके जरिए बारीक निगाह रखी जाए, क्योंकि अगर कहीं पर भी प्रोडक्शन में या उस टारगेट को पूरा कर पाने में कहीं पर भी दिक्कत आएगी तो सरकार उस चीज़ को सही मौके पर, सही समय पर उसको दुरुस्त कर पाएगी। तो इस दिशा में एथेनॉल ब्लेंडिंग टारगेट की दिशा में काफ़ी अहम माना जा रहा है और ये शुगर एथेनॉल पोर्टल की शुरुआत सरकार करने जा रही है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया समीर आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कमोडिटी मार्केट की। हमारे साथ केडिया कमोडिटी से अजय केडिया जुड़ चुके हैं रणनीति बताने के लिए। Ajay, thank you so much समय देने के लिए। सबसे पहले तो सोने चांदी से शुरुआत करिए, क्या करें वहां पर?
Very good morning Pooja ji. Definitely अगर सोने चांदी की बात करें, कल के सेशन में मार्केट एक सीमित दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया, जिस से यूएस हॉलीडे था, बट कहीं ना कहीं आज का जो सबका नजरिया रहेगा वो फेड के मिनट्स के ऊपर रहेगा। जैसे कि हम जानते हैं पॉइंट टू फाइव से रेट हाइक जुलाई मंथ में हो सकती है, जिसके चलते हमने इनिशियल गोल्ड में दबाव जरूर देखा, बट डॉलर इंडेक्स 103 के नीचे होने की वजह से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है। तो आज के लिए गोल्ड में 58,350 पे लेके चलना है, 58,100 के स्टॉप लॉस से 58,650 से 58,800 तक के भी पुल बैक हम गोल्ड में देख पाएंगे। वहीं अगर चांदी की अगर बात करें तो चांदी में भी 70,000 के ऊपर प्राइजेस कंसिस्टेंटली होल्ड कर रहा है। 70,200 पे लेके चलिए, 69,700 के स्टॉप लॉस से 70,600 से 71,200 तक का एक जंप हम देख सकते हैं।
हम्म ओके, और इसके अलावा कच्चे तेल में क्या राय होगी आपकी?
मुझे कच्चे तेल में देखें तो वॉलिटिलिटी काफी ज्यादा बढ़ी हुई। एक तरफ आप देख रहे हैं कि जो इकोनॉमिकल डेटा पॉइंट आ रहे हैं वो काफी खराब आ रहे हैं, जो डिमांड पे दबाव ला सकते हैं। उसी चीज को देखते हुए रशिया और सऊदी ने जो प्रोडक्शन कट्स किए हैं आगे भी, अगस्त से भी, जुलाई में भी ओपेक ने, सऊदी ने खास करके वन मिलियन बैरल का प्रोडक्शन कट किया, ये कहीं ना कहीं प्राइसेस को सपोर्ट कर रहा है। तो इस वक्त भी अगर हम देखते हैं तो डब्ल्यूटीआई और ब्रेंट दोनों ही पॉजिटिवली ट्रेड कर रहे हैं, जहाँ पे ब्रेंट हम पिछहत्तर के ऊपर अच्छे ट्रेड करें। इन सबको देखते हुए हमें लगता है कि आज बाइंग अपॉर्चुनिटी रहनी चाहिए, जहाँ 58.20 पे हमें लेके चलना है, 57.60 के स्टॉप लॉस से 58.80 से लेकर 59.40 तक के टारगेट हम देख पाएंगे।
ओके, तो 59.40 निचले स्तरों से इस वक्त कच्चे तेल के प्राइसेस को हम देख रहे हैं, सपोर्ट मिल रहा है रशिया और सऊदी अरेबिया के फैसलों से, तो यहाँ पर अभी तेजी जारी रह सकती है। और अब बेस मेटल्स में क्या करें अजय?
बेस मेटल में मार्केट काफी ठहराव लेके चल रहा है, बिकॉज चाइना से हमने नंबर देखे थे वो काफी अप्रोप्रिएट नहीं थे, बट कहीं ना कहीं प्रोडक्शन को लेकर और स्टॉक को लेकर कॉपर में चिंता जरूर बनी हुई, जिसकी वजह से कॉपर को सपोर्ट मिल रहा है। हमने एलएमई संघाई में इन्वेंट्रीज को ड्रॉप होते हुए देखा, जिसका एक सपोर्ट है। और कॉपर में मुझे लगता है पूरी बेस मेटल में टॉप पिक रहेगी, जहाँ पे 715 पे लिया जा सकता है, 712 के स्टॉप लॉस से 719 से 722 तक का इमीडिएट टारगेट देखने मिल सकता है।
ओके, ठीक है, तो कॉपर अच्छा लग रहा है 722 के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस होगा 712 का, यहाँ पर आप नजर रखिए। Alright Ajay ji, thank you so much समय देने के लिए और ये रणनीति भी सुझाने के लिए। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। ये तो थे कमोडिटी मार्केट से कुछ ट्रेडिंग आइडियाज। अब इक्विटी मार्केट में आपको कहाँ नजर रखनी है एक एक करके आपके सामने ये रखते हैं। और देवांग से जब सुबह हमारी बात हुई थी तो उन्होंने एचसीएल टेक और सन फार्मा यहाँ पर खरीदारी करने की राय दी थी। इसके अलावा प्रभुदास लीलाधर की तरफ से जो कॉल्स मिल रही हैं उसमें बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पर खरीदारी करके चल सकते हैं आप, 212 का होगा लक्ष्य। जेएसपीएल में भी खरीदारी करने की राय होगी, 620 के टारगेट के लिए आप यहाँ पर नजर रख सकते हैं, स्टॉप लॉस होगा 600 का। एंजल वन ने भी एचसीएल टेक में खरीदारी करने की राय दी है 1220 के टारगेट्स के लिए और स्टॉप लॉस होगा ग्यारह सौ पैंसठ का। और सनफार्मा में एक हज़ार सत्तर के लेवल्स के लिए आप खरीदारी करके चलिए, स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं एक हज़ार पच्चीस का। इसके अलावा फाइव पैसा कैपिटल की तरफ से भी सनफार्मा यहाँ पर उन्हें अच्छा लग रहा है, एक हज़ार चौरासी के लेवल्स देख रहे हैं, स्टॉप लॉस होगा एक हज़ार पच्चीस का। और एचयूएल में खरीदारी करने की राय होगी 2760 के लेवल्स के लिए, स्टॉप लॉस सुझा रहे हैं दो हज़ार, दो हज़ार छह सौ साठ का। तो ये है लेवल्स एचयूएल के लिए, इस पर आप नजर रखें। तो आज सनफार्मा अच्छा लग रहा है, एनालिस्ट के रडार पर है, इस स्टॉक पर भी आपको फोकस रखना है। चलिए एक छोटे से।